Vande Bharat train गाय भैंस की टक्कर से डैमेज हुई तो pm modi को Troll किया गया। फिर Vande Bharat के अंदर झरना बहने पर pm modi को Troll किया गया। और अब भोपाल से दिल्ली जा रही Vande Bharat ट्रेन के एक डिब्बे में आग लगी तो फिर pm modi को Troll कर दिया गया। विपक्षी नेता और पब्लिक pm modi से सवाल करने लगी कि क्या Vande Bharat में सुरक्षा मापदंड को लेकर पूरी एहतियात बरती गई है। हालांकि Vande Bharat में आग लगने से ज्यादा नुकसान नहीं हुआ और इंडियन रेलवे ने बताया कि एक बोगी के बैटरी बॉक्स में आग लग गई थी। Vande Bharat के हालात दिखाते हुए आम आदमी पार्टी की प्रवक्ता प्रियंका कक्कड़ ने pm modi को कहा, सिर्फ अमीरों के लिए जो व्यवस्था की वो भी इतनी गई गुजरी है, इतनी महंगी टिकट है कि अमीर भी नहीं अफोर्ड कर पा रहे और Vande Bharat खाली जा रही है। बिलासपुर नागपुर वाली तो बंद ही हो गई है। नीचे दिए गए दोनों वीडियो एक महीने के भीतर के हैं। दिख रहा है कि Vande Bharat के अंदर बारिश और बाहर आग लग रही है। दिख रहा है कि लगातार भ्रष्टाचार हो रहा है। दिख रहा है कि लगातार भ्रष्टाचार को हरी झंडी दिखाई जा रही है। वहीं कांग्रेस नेता नीता डिसूजा ने कहा, हादसों की रेल modi सरकार फेल। विपक्षी नेताओं के साथ आम पब्लिक ने भी pm modi को रेलवे के हालात बताते हुए कहा, ये ट्रेन गाय से टकराती है, इस ट्रेन के अंदर कभी बारिश होती है और आज आग भी लग गई। ये ट्रेन केंद्र की बड़ी विफलता है। प्रधानमंत्री साहब Vande Bharat को हरी झंडी दिखाने के लिए एकदम आतुर हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि उनके शौक के लिए भारतीय रेलवे जल्दबाजी में लोगों की जान के साथ खिलवाड़ कर रहा है। आज Vande Bharat ट्रेन को देखा, देख के शर्म से आंखें झुक गई, क्योंकि इस ट्रेन के चक्कर में मेरी पैसेंजर ट्रेन को अपने गंतव्य स्टेशन से मात्र एक स्टेशन पहले एक घंटे तक रोक कर रखा गया। अगली बार आपके साथ भी हो सकता है। पब्लिक सवाल उठा रही है कि क्या Vande Bharat को गरीबों की हाय लग गई, क्योंकि इसका महंगा किराया गरीब आदमी तो अफोर्ड नहीं कर सकता। और लोग ये भी शिकायत कर रहे हैं कि इस ट्रेन के चक्कर में गरीबों की पैसेंजर ट्रेन को लटका दिया जाता है। आप पैसेंजर ट्रेन और एक्सप्रेस ट्रेनों के बुरे हालात के बीच Vande Bharat ट्रेन को modi सरकार की कितनी बड़ी उपलब्धि मानते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।